समाजवादी पार्टी के मुख्य सचेतक हैं मनोज पांडे जी और बैठक से निकले। सर, बैठक में क्या बातचीत हुई?
देखिए, बैठक में क्या बात हुई है तो हम नहीं शेयर करेंगे, लेकिन आज मुद्दे एकदम सामान्य मुद्दे हैं, सबके सार्वजनिक मुद्दे हैं। आज किसान परेशान है, गरीब परेशान है, बेरोजगार नौजवान परेशान है, भ्रष्टाचार है, बेटियों की आज इज्जत के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, हत्याएँ हो रही हैं। मैं नहीं समझता हूँ कि आज उत्तर प्रदेश के हालात जितने खराब हैं इतने कभी रहे हों। तो आज जब उत्तर प्रदेश की स्थिति है तो विधानसभा में जो कल से सत्र चलेगा, आदरणीय Akhilesh Yadav जी अपने नेता प्रतिपक्ष के नेतृत्व में हम लोग जनता की जबान बन करके और जन समस्याओं को रखने का काम।
सरकार बात करेगी, आप लोगों को लगता है?
नहीं, बिल्कुल बात करेगी, करना होगा, करना होगा, नहीं सड़क से सदन तक समाजवादी पार्टी गरीबों के साथ खड़ी रहेगी।
आजम जी कल आ रहे हैं।
हाँ, आ रहे हैं, ऐसी सूचना लोगों ने बताई है।
थैंक यू सर. ये मनोज पांडे जी हैं, समाजवादी पार्टी के मुख्य सचेतक हैं और जिनका कहना है कि अपने मुद्दों पर सरकार को घेरेंगे और आजम जी को लेकर भी उन्होंने कहा है कि हाँ, इसकी सूचना है, वो कल सदन में उपस्थित रहेंगे। समाजवादी पार्टी के विधायक इंद्रजीत सरोज जी हैं। सर, बैठक से निकले हैं, क्या बैठक से बातचीत निकल के आई है?
देखिए, मैं आज सर्वदलीय बैठक में गया था, आदरणीय Akhilesh Yadav जी के जो है निर्देशन पर वहाँ गया था जो है, जिसमें विधानसभा अध्यक्ष जी जो है सर्वदलीय बैठक बुलाए थे। आ, उसमें हमने अपनी पार्टी की तरफ से ये मांग किया है जो है विधानसभा अध्यक्ष जी से जो है कि सरकार को निर्देशित करें कि लंबा सत्र चलाएं। ये सूक्ष्म सत्र चलाने से काम चलने वाला नहीं, क्योंकि ये बजट सत्र है। बजट सत्र कम से कम 35 दिन चलना चाहिए। महामहिम राज्यपाल जी का भाषण होगा, उस पर चर्चा होनी चाहिए, उसके बाद बजट प्रस्तुत होगा, उस पर चर्चा होनी चाहिए जो है, प्रश्न आएंगे, प्रश्न सारे टेकअप होने चाहिए जो है। तो 35 दिन का कम से कम सदन चलना चाहिए जो है, बजट सत्र है जो है। लेकिन सरकार कोई सकारात्मक जवाब नहीं दी जो है। उससे लगता है कि जितना एजेंडा छपा है उससे भी कम समय जो है सदन चलाने के काम जो है सरकार करेगी। वो जो है सरकार जवाबदेही से बचना चाहती है।
सर, लगातार आप चुनाव के पहले भी दलित रथ यात्रा निकाले थे और उत्तर प्रदेश में हाल के दिनों में देखा जाए तो कई ऐसी घटनाएं हुई हैं जिनमें दलित उत्पीड़न के मामले आए हैं। लखनऊ यूनिवर्सिटी का मामला आपके सामने है। इन सब सारे मुद्दों को क्या आप लोग जो है सदन में उठाएंगे?
हम लोग पूरी तैयारी किए हैं कि जो है जो जनता की समस्याएं हैं, जो अन्याय अत्याचार हुए हैं, आ, उनको सदन में उठाया जाएगा। उसके उसी के लिए हम लोग लंबा सदन की मांग कर रहे हैं कि ज़्यादा दिन सदन चले, जिससे सारी सूचनाएं उसमें आ जाएं, सरकार का जवाब भी आ जाए।
सरकार आप लोगों को लगता है कि आपकी बात सुनेगी?
आ, मुझे नहीं लगता है। आज की बैठक से निष्कर्ष निकलता है कि सरकार सदन से भागना चाहती।
अगर सदन से बातचीत से भागती है सरकार तो क्या लोग सड़क पर भी उतरेंगे?
आ, वो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी तय करेंगे जो है।
तो ये समाजवादी पार्टी के विधायक हैं और आज सर्वदलीय बैठक में समाजवादी पार्टी का नेतृत्व भी करने गए थे, जिनका कहना है कि वहाँ पे जो बातचीत हुई है उसके हिसाब से लग रहा है कि सरकार बातचीत के लिए बहुत ज़्यादा तैयार नहीं है। सरधना से विधायक हैं समाजवादी पार्टी के अतुल प्रधान जी हमारे साथ हैं, बैठक से निकले हैं। सर, बैठक में क्या क्या बातें हुई?
देखिए, बैठक में कल सदन पर जो चर्चाएं सदन किस तरीके से ज़्यादा चले और ज़्यादा समय तक चले, लेकिन सरकार की मंशा उस तरह की नहीं है। सरकार कम दिन सदन चलाना चाहती है, जवाब देने से बचना चाहती है। हमारी मांग है कि सदन बजट सत्र है, पूरे साल का बजट रखा जा रहा है, कह रहे हैं छः लाख करोड़ का बजट है, तो हम पूछना चाहते हैं कि छः लाख करोड़ के बजट के लिए और गवर्नर के भाषण के लिए आप बस छः दिन देना चाहते हैं? अरे कम से कम ये मौका दीजिए, 403 विधायक जीत कर आए हैं, अभी चुन कर आए हैं कि कम से कम अपने अपने क्षेत्र की समस्याओं और परेशानियों को रख सकें।
अब सर, लगातार आप लोग महंगाई की बात करते रहे हैं, Akhilesh ji भी पेट्रोल डीजल की बात करते हैं, उन्होंने तो सस्ता कर दिया कि मुद्दा छीन लिया है क्या चुनाव?
अरे क्या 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 सस्ता कर दिया? पहले बढ़ा दो इतना। जब शुरू में क्या था, जब सरकार आई थी सिलेंडर के दाम, अब क्या कर दिए थे, उनमें से थोड़े घटा दिए, फिर बढ़ा देंगे। जनता को बेवकूफ़ बनाने के अलावा इस भाजपा की सरकार ने कभी कोई काम नहीं किया। हिंदू मुसलमान में बांटना, जातीय धार्मिक बातें फैलाना, यही इनका काम है।
सर, सदन में आजम जी और अब्दुल्ला जी रहेंगे?
पूरे पूरे रहेंगे और वो पार्टी के नेता हैं, सब लोग उनका सम्मान करते हैं और समाजवादी पार्टी पूर्ण रूप से उनका सम्मान करती है।
तो ये हैं अतुल प्रधान हैं, सरधना से विधायक हैं, जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी के संगीत सोम को हराया था और मीटिंग से निकले हैं। उनका कहना है कि हम अपने मुद्दों को लेकर के सरकार से जवाब मांगेंगे और बैठक में ये कहा गया है कि सदन को बढ़ाने की बात कही जाएगी, लेकिन सरकार इसके लिए तैयार नहीं है। सहयोगी बाबूलाल के साथ Sushil Kumar, Daily Insider, Lucknow.
UP और देश दुनिया की तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए गूगल प्ले स्टोर से आज ही डाउनलोड करें हमारा तेजी से उभरता न्यूज ऐप Daily Insider.